तो ये सुखजिंदर सिंह रंधावा की आपसे दो तीन बार बात हुई थी राहुल गांधी की यात्रा के दौरान। उन्होंने कहा मैं दूसरे उनकी तरह नहीं हूँ, और उन्होंने एक्टिवनेस दिखाई भी थी, जिस तरह से एक नया थानेदार एमबी एक्ट के चालान करता है कि हाँ भाई मैं आ गया हूँ, तो उन्होंने अपनी आमद तो ठीक दिखाई है। अब उस आमद का असर क्या होगा ये अभी मकर संक्रांति का वेट करना है।
देखना बाकी है, ये मकर संक्रांति तक देखने को मिल सकता।
अशोक गहलोत ने एक बयान दिया है सर कि मैं चाहूँ तो मेरे बस में हो तो मैं ये बलात्कारियों को और इस तरह से घुमाऊं, तो बड़ी बेबसी उनकी नज़र आती है एक नेता के तौर पे ये कहना कि वो अपराधियों के सामने बेबस हैं। तो इसको कैसे देखते हैं आप, या ये कोई ध्यान भटकाने की कोशिश है जैसा अक्सर अशोक गहलोत करते रहे हैं?
देखिए, मैं कई बार उनकी इस तरह की कोशिशों को ईमानदार मानता हूँ। जैसे पत्रकारों को कहते हैं कि विज्ञापन चाहिए तो हमारी खबर दिखानी होगी, इसी तरह से वो कहते हैं कि मैं बेबस हूँ, मैं चाहता हूँ ये कर दूँ वो कर दूँ, लेकिन कानून के दायरे में मैं बंधा हुआ। तो कानून बनाने का काम तो उनका है, सरकार के मुखिया हैं।
हाँ जी, वो अमेंडमेंट कर सकते जी।
और मैं तो ये कह रहा हूँ कि आप क्या करना चाहते हैं बलात्कारी के साथ, वो बाद की बात है। आप एक माहौल तो ऐसा बनाइए कि यहाँ पर बलात्कार नहीं हो, लॉ एंड ऑर्डर ठीक रहे, अपराधियों में भय रहे, जो पुलिस का स्लोगन भी है कि अपराधियों में भय हो और जनता में विश्वास हो, तो वो तो बहाल हो कम से कम।
जी। ये मैं आपके आपको बता दूं, अशोक गहलोत का एक वीडियो वायरल हुआ है जिसमें उन्होंने कहा है बलात्कारियों को ये इस तरह से घुमाया जाए या उनकी परेड कराई जाए, जैसा राजनीतिक मुकदमों में हमने पिछले दिनों गोवर्धन सिंह के मामले में देखा, सरकार ने किया है, जोधपुर में भी एक प्रकरण में हमने देखा है। जिनको वो करना चाहते हैं उनको तो करते ही हैं। चूंकि बात अशोक गहलोत ने सुप्रीम कोर्ट की कही है, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर कार्यपालिका पे निसंदेह है अक्सरशः लागू होते हैं और सुप्रीम कोर्ट की अवमानना अवहेलना नहीं भी की जानी चाहिए, लेकिन मुख्यमंत्री होने के नाते उनकी ये बेबसी ये साबित करती है कि विधायिका किस तरह से सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स को बहाना बना के अपनी जिम्मेदारी से बचती हैं। अशोक गहलोत अगर चाहें तो वो विधानसभा में एक बिल ला सकते हैं सीआरपीसी को अमेंडमेंट करने का, कि उस प्रोसीजर में शामिल कर दिया जाएगी कि अगर सामूहिक बलात्कार के।